हेलो चिल्डरन आज हम क्लास फर्स्ट में एवेस का चेप्टर थर्टीन प्लेसे साफ वर्शिप पढ़ेंगे यह ना प्लेसे साफ वर्शिप में पूजा के स्थान या पूजा की जगह हैं कहां पर हम लोग जाते हैं पूजा करने उसकी बारे में इस चेप्टर में पता है क्या है पहले हैं यहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं गौड हैस क्रिएटेड दव वर्ल्ड भगवान ने दुनिया बनाई है वी दा हुमन बिंग्स और ऑल्सो दा क्रियेशन आप गॉड और हम इंसान इसको भी इश्वर की ही रचना है हम भी इश्वर के द्वारा बनाए और हम सब एक ही भगवान से प्राथना करते हैं But people have given him different name पर लोगों ने उनको अलग अलग नाम दे दिये हैं Some call him Allah, कुछ लोग उनको Allah कहते हैं Some call him भगवान, कुछ उनको भगवान कहते हैं Some call him वाहे गुरु, कुछ लोग उनको वाहे गुरु कहते हैं While some call him Jesus, जबकि कुछ लोग उनको Jesus कहते हैं People have met different buildings to pray और लोगों ने अलग अलग building ये बना दी हैं, prayer करने के लिए प्रार्थना करने के लिए, अलग design उ की building ये बना दी हैं, सभी धर्म के लोगों ने, जैसे ये है church, घिरिजा घर कहा जाता इसको, the Christians go to church to pray, यहाँ पर Christian लोग जाते हैं प्रार्थना करने के लिए, ठीक है, फिर next इस क्या है ये गुरुद्वारा दसिक्स गो टू गुरुद्वारा टू प्रे यहां पर सिख लोग जाते हैं प्राथना करने के लिए इसको वो गुरुद्वारा कहते हैं फिर है नेक्स्ट टेंपल टेंपल मेंस होता है मंदिर दा हिंदू गो टू दा टेंपल टू प्रे यहां पर हिंदू जाते हैं प्राथना करने के लिए यहां पर उनके इश्वर होते हैं फिर यह है मॉस्क्यू मॉस्क्यू मेंस मस्जिद दा मुस्लिम गो टू दा मॉस्क्यू टू प्रे यहां पर मुस्लिम जाते हैं प्रार्थना करने के लिए ठीक है अब यहां नेक्स्ट क्या दिया हुआ है सभी जो पूजा की स्थान बताये गए हैं इन सब जगह पर पुजारी होते हैं जो पूजा करते हैं सभी अपने अपने प्रिस्ट को अलग-अलग नाम से पुकारते हैं सभी धर्म के लोग teo यहां पर बताये हैं जैसे सब से पहले हिंदूze हिंदू लोग अपने प्रिस्ट को पुजारी बोलते हैं मुस्लिम कॉल्स हिम मौलवी मुस्लिम उनको अपने पुजारी को मौलवी बोलते हैं क्रिश्चन्स कॉल हिम कॉल हिम फादर क्रिश्चन्स अपने पुजारी को प्रिस्ट को फादर बोलते हैं और सिक्स काल हिम ग्रंथी, सिक्ष अपने पुजारी को ग्रंथी बोलते हैं, ठीक है, यह अलग-अलग नाम दे रखें, अलग-अलग रिलीजन में, अब नेक्स क्या है, फेक्ट फाई, वी आल नो देट गौड इस वन, हम सब चांतिक भग इश्वर एक है, He has given us a beautiful world to live, और उसने भगवार ने हमें बहुत सुन्दर दुनिया दे रखी है, रहने के लिए, लेट अस लिव इन हार्मोनी, हमें इसमें सद्भावना के साथ रहना चाहिए, There is only one God, we call Him by different name, इश्वर एक ही ये पर हम उने अलग अलग नाम से पुकारते हैं, We should respect all the religions and place of worship, हमें सभी धर्मों का धार्मिक स्थानों का आदर करना चाहिए, ठीक है, यहां पर ये chapter फिनिश हो रहा है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, थैंक यू